हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा नौवीं C B S E N C R T के अंतर्गत सामाजिक विज्ञान। आज जो हम करेंगे यहाँ पर 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यू जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसको आपको करना है, सोचना है, विचारना है और एनालाइज करना है। ये 20 एमसीक्यू जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्व रखेंगे और इसमें जो है हर एक बात को एनालाइज किया जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर क्या एमसीक्यू आया है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है ये question paper. ये कक्षा नौवीं के छात्रों के लिए है और ये हमारा जो टॉपिक है ये है सोशल साइंस, यानी देखा जाए तो सामाजिक विज्ञान के जो एमसीक्यू आया है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और देखा जाए तो एग्ज़ाम में ऐसे ही क्वेश्चन आने के चांसेस रहेंगे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए बन जाता है। इसके जो है यहाँ पर 20 एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको आपको देखना है, समझना है और अपने कॉपी पे नोट करना है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या आया है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि अभी कथन ए के कथन के बाद कारण बी का कथन आता है और सही विकल्प को आपको चिन्हित करना है यहाँ पर। और यह क्वेश्चन है कि सूखे से प्रभावित, सूखे से प्रभावित क्षेत्र में भोजन की कमी हो जाती है। चलिए ये बात तो सही है कि सूखे से प्रभावित क्षेत्रों में भोजन की कमी हो जाती है। कारण ये कह रहा है कि प्राकृतिक आपदा के कारण खाद्यान्न कुल उत्पादन घट जाती है। देखिए ये बात भी सही है कि प्राकृतिक आपदाओं के कारण जो पेड़ पौधे हम लगाते हैं, जो हम कृषि करते हैं, उन्हें कुल उत्पादन में घट जाती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। You know that question here, acceleration is a drought create a shortage of food in affected area. The drought create a shortage of food in the affected area. The reasons here, due to the natural climate is the total production of food gain as decrease. You know that question is very interesting. Acceleration is a drought create a shortage of food in the affected area. And reason here, due to the natural climate is total production of food grain decreasing.
तो क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ है। ऑप्शन यही रहेगा कि दोनों ए और आर सत्य हैं और आर ए का स्पष्टीकरण कर रहा है। बी यही कहेगा कि दोनों ए और आर सत्य है, आर ए का स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है। सी है, ये सच है, सत्य है, लेकिन आर गलत है। डी ये कहेगा कि ये गलत है और आर सत्य है। तो यहाँ पर अगर बातों को समझे और हम विचार करें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात रखेगा कि ऑप्शन क्या सही है। सूखे से प्रभावित क्षेत्रों में भोजन की कमी तो हो जाती है, तो बात सच्ची सही है। और प्राकृतिक आपदा के कारण खाद्यान्न का कुल उत्पादन घट जाती है, ये भी बात सही है। तो ऑप्शन तो ए और बी दोनों ही यहाँ पर आ जाता है, लेकिन क्या आर जो है ए का स्पष्टीकरण कर पा रहा है? देखिए, प्राकृतिक आपदा के कारण खाद्यान्न का कुल उत्पादन घट जाती है, सूखे से प्रभावित क्षेत्रों में भोजन की कमी हो जाती है, क्योंकि अगर ये घटेगी तो सूखे में प्रभावित, ऐसे भी आप एनालाइज कर सकती हो कि प्राकृतिक आपदा के कारण खाद्यान्न का कुल उत्पादन घट जाती है, जिसके कारण सूखे से प्रभावित क्षेत्रों में भोजन की कमी हो जाती है। देखिए कर रहा है ना, पूरे पूरे सेंटेंस बन रहे हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन ए आपका सही है कि दोनों ए और आर सत्य हैं, आर ए का स्पष्टीकरण हो रहा है, तो यहाँ ए ऑप्शन आपका सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि एक किसान ने विभिन्न वर्षों में गेहूं उगाया है। एक किसान ने विभिन्न वर्षों में गेहूं को उगाया है। प्रत्येक वर्ष किसान की खपत सामान्य रहती है। खपत के बाद बचे हुए गेहूं का पूरा उपयोग अगले वर्ष के उत्पादन के लिए पूंजी के रूप में किया जा सकता है। प्रत्येक वर्ष उत्पादन और उत्पादन में प्रयुक्त पूंजी से दुगनी हो जाती है। तो दी गई जानकारी के आधार पर तालिका को आपको पूरा करना है। तो यहाँ देखिए, वर्ष उत्पादन उपभोग अधिशेष इक्वल टू उत्पादन माइनस अगले वर्ष के लिए उपयोगी पूंजी। देखिए वर्ष एक कह रहा है सौ, फिर चालीस, साठ साठ। वर्ष दो में हमें पहले पता करना पड़ेगा कि जो ऊपर जो सौ था उसकी जगह नीचे क्या आएगा। दूसरा है चालीस, अस्सी अस्सी। तीसरा कह रहा है एक सौ साठ, एक सौ बीस, एक सौ दस, एक सौ बीस और बी क्या आगे आएगा। तो यहाँ बात समझने वाली है, सोचने वाली है और दिमाग लगाने वाला है। देखिए पहले की गणना यहाँ किया जाए तो ये महत्वपूर्ण रहेगा। तो आपको यहाँ विकल्प भी दिए गए हैं और सही विकल्प की जो है यहाँ पर आपको चुनाव करने हैं।
अगर हम इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें, a farmer has a growth of wheat during to different year. Each year the consumption of the farmer remain the same. The wall of surplus what after consumption in use of capital for next year production. Each year to production is twice the capital used to the production. And complete the table on the basis of given information. Now that question is very interesting. I given here formula, year production consumption surplus is equal to production minus consumption capital for next year. अगर इस बात को अगर समझने की कोशिश करोगे, थोड़ा सा समझ लगाओगे तो क्वेश्चन जो है काफ़ी आसानी से हो जाएगा। देखिए यहाँ पर चालीस साठ और साठ, यहाँ पर चालीस अस्सी अस्सी, यानी अस्सी अस्सी दो बात तो यहाँ सही है कि दो डिजिटल जो है सेम ही आएगा, ठीक है, दो डिजिटल जो है सेम ही आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब ये बात यहाँ आता है कि सौ में से अगर हम चालीस माइनस करेंगे तो साठ आता है, ठीक है, तो अस्सी हम किसमें से माइनस करेंगे, ठीक है, हम चालीस किसमें से माइनस करेंगे जो अस्सी आएगा, किसमें से करेंगे, दिमाग लगाइए। ये बात ही यहाँ पर इस क्वेश्चन को सोल्यूशन करता है कि हम अगर सौ की हमें फार्मूला भी दे दिया हुआ है ना, हमें देखिए फार्मूला में उत्पादन, उत्पादन कितना हुआ, सौ हुआ, और अगले वर्ष के लिए उपभोग पूंजी कितनी रह गई, चालीस, तो हम सौ में से चालीस माइनस करेंगे तो साठ साठ आया, ठीक है। तो यहाँ पर अस्सी किस बेस पे आएगा, चालीस माइनस करने पर। तो देखिए अगर एक सौ बीस लेते हैं, अगर एक सौ बीस में से अगर हम चालीस माइनस करते हैं तो अस्सी आ जाएगा, आएगा कि नहीं, बात सही है ना। एक सौ बीस में से अगर चालीस माइनस करेंगे तो अस्सी आएगा, क्योंकि रूल तो यही कहता है अगर एक सौ बीस में से अस्सी चालीस माइनस करिएगा तो अस्सी आएगा। तो इसका मतलब ऑप्शन यहाँ ए और बी सही जाएगा, लेकिन हमें चुनना तो एक को ही है ना, या तो ए या बी। लेकिन यहाँ पर देखिए वर्ष तीन में जो है एक सौ साठ से एक सौ चालीस और एक सौ बीस, तो अगला डिजिट क्या आएगा। जैसे आपने ऊपर देखा होगा वर्ष एक और वर्ष दो में कि लास्ट के टू डिजिट जो है सेम है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में भी यही बात बोला था क्वेश्चन में भी यही बात बोला था कि प्रत्येक वर्ष किसान की खपत सामान्य रहती है, प्रत्येक वर्ष जो है खपत सामान्य रहती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ऊपर साठ साठ दो बार है, अस्सी अस्सी दो बार है, तो यहाँ पर एक सौ बीस एक सौ बीस दो बार होगा। तो इसका मतलब ऑप्शन ए आपका सही है। तो आप ऑप्शन ए के साथ जा सकते हो, आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन का भी एनालाइज करके देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि भावर की चौड़ाई कितनी है। भावर नदी है और भावर की नदी की चौड़ाई कितनी है, ये क्वेश्चन आपको समझना पड़ेगा और विचार करना पड़ेगा। The name what is the width of the Bhabar, you know that question is very interesting. What is the width of the Bhabar, और इसके लिए आपको थोड़ा सा नॉलेज की भी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये याद करके ही हम कर सकते हैं सोल्यूशन, क्योंकि ऐसे तुक्का लगाना सही नहीं होगा। और यहाँ ऑप्शन बताया गया है कि आठ से उन्नीस किलोमीटर, बी कह रहा है आठ से सोलह किलोमीटर, अस्सी कह रहा है सोलह से तीस किलोमीटर, या डी आठ से छब्बीस किलोमीटर। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात रखता है कि भाबर की चौड़ाई कितनी हो सकती है। अगर हम एक फैक्ट की बात करें, और narrow belt lying parallel to the Shivalik is known as a Bhabar. The parallel to the Shivalik is known as a Bhabar. The width of this belt about eight to sixteen kilometre. इसका मतलब देखा जाए तो यही कहता है कि अगर हम पैरेलल चले तो शिवालिक को ही भावर के नाम से जाना जाता है, और इसकी जो चौड़ाई होगी वो आठ से सोलह किलोमीटर होगी। आठ से सोलह किलोमीटर, इसका मतलब बी ऑप्शन यहाँ सही है, आठ से सोलह किलोमीटर। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी के नाम बताना है। देखिए ये नाम अगर आपको पता होगा तो फटाक से बता दीजिएगा कि भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सी है। Name the only active volcano in India. You know that question is very interesting. Name the only active volcano in India. देखा जाए तो ऑप्शन कह रहा है पहला माजुली द्वीप, बी कह रहा है बैरन द्वीप, सी कह रहा है बे, वेनाडु द्वीप, या डी कच्छ द्वीप। ये सारे ज्वालामुखी है, लेकिन आपको इसमें से जो है सक्रिय यानी एक्टिव वोल्केनो के नाम बताना है कि कौन इसमें जो है सक्रिय, जो विस्फोट हो सकता है, सक्रिय ज्वालामुखी जो हमेशा विस्फोट होती ही रहती है, कौन सी है। बात यहाँ पर काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, लेकिन समझने की जरूरत है।
The Barren Island is the only active volcano found in the Andaman और निकोबार आइलैंड। तो देखा जाए तो यहाँ आंसर जो है बी पर इशारा कर रहा है। बैरेन द्वीप जो है एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है जो भारत में पाई जाती है और ये भारत के किस क्षेत्र में है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। तो ये काफ़ी खतरनाक है बैरेन द्वीप ज्वालामुखी, ये हमेशा सक्रिय रहता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर सही रहता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? देखिए नर्मदा नदी का जो है वो कहाँ से शुरू होती है? क्वेश्चन साफ है, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो क्वेश्चन है यह, who lead to the river of Narmada has the source at. The river Narmada has it is a source at. You know that question is very interesting. The river Narmada has a sources at here. Option A कह रहा है सतपुड़ा, बी कह रहा है ब्रह्मगिरी, सी कह रहा है अमरकंटक, डी कह रहा है पश्चिमी चटल्स की ढलाने। तो ये काफी महत्वपूर्ण बात है यहाँ पर। The source of Narmada is the smallest reservoir known as the Narmada Kund. There is smallest reserve, reserve known as the Narmada Kund. It is located in the Amarkantak. On the Amarkantak is a plateau in the Anuppur district of Shahdol zone of the eastern Madhya Pradesh. The mean here, देखा जाए तो इसका अर्थ यही निकलता है कि नर्मदा नदी जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण नदी है और नर्मदी का स्रोत का एक छोटा सा जलाशय है जिसे नर्मदा कुंड के नाम से जाना जाता है और यह पूर्वी मध्य प्रदेश के शहडोल क्षेत्र में जो है अनूपपुर जिले के अमरकंटक पाठक पठार के अमरकंटक में स्थित है। तो इसका मतलब जो है नर्मदा नदी का उद्गम स्थल जो है अमरकंटक हुआ, यानी सी ऑप्शन आपका सही जाएगा। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल जो है अमरकंटक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि नया युद्ध का नेतृत्व किसने किया था? आप सोचिएगा कि नया युद्ध क्या है, नया युद्ध का नेतृत्व किसने किया? तो क्वेश्चन तो हमारा साफ यहाँ पर यही है कि जो नया युद्ध था जिसको नाम नया युद्ध दिया गया, उसका जो है नेतृत्व किसने किया था? तो क्वेश्चन यहाँ घुमा फिरा के कुछ भी नहीं है, बिल्कुल साफ है, clear. Who lead to be नया युद्ध, हु लीड टू अ नया युद्ध, क्या ए भीमराव अंबेडकर थे इसके नायक, या बी चौधरी डीवीआई लाई थे, या सी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, या डी मोतीलाल नेहरू थे? तो क्वेश्चन यहाँ काफ़ी महत्वपूर्ण है, समझने वाली बात है कि आखिर नया युद्ध का नेतृत्व किसने किया था।
तो one fact here important, Chaudhary Devilal, Chaudhary Devilal then opposition leader to lead to the movement is called Naya Yudh and the format new party of Lok Dal. तो देखा जाए यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है कि यहाँ आंसर है बी चौधरी देवी लाई। चौधरी देवी लाई जो थे नया युद्ध के नेतृत्व किया था, यानी ऑप्शन यहाँ पर बी सही है। यहाँ पर जो डी सी वी आई दिया हुआ है गलत यहाँ पर बन गया है, ये देवी है, यानी चौधरी देवाई लाई जो है इन्होंने जो है नया युद्ध का नेतृत्व किया था और ये जो थे नए पार्टी लोक दल के सदस्य थी और इन्होंने नया युद्ध का जो है पूरा नेतृत्व अपने कंधों पे लिया था। तो बी ऑप्शन आपका सही है। चलिए देखते हैं अगला और अंतिम क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि एक लोकतंत्र सरकार में निर्णय लेने की शक्ति विभाजित होती है। ये तो आपको पता ही होगा कि एक लोकतंत्र सरकार में निर्णय लेने की शक्ति जो है अलग-अलग दलों में विभाजित होती है, अलग-अलग क्षेत्रों में विभाजित होती है। तो देखा जाए तो वो किस क्षेत्र में विभाजित होती है? Question is very clear. In democratic government the decision making power is divided in the, in a democratic government the decision making power is divided in the. Question बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्या ए विधायक को मिलता है, या बी कार्यकारी को मिलता है, या सी न्यायपालिका को मिलता है, या डी सभी को मिलता है? तो देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है कि भारत में लोकतंत्र होने के नाते शक्तियों का विभाजन किस प्रकार की जाती है। देखा जाए तो भारत एक लोकतंत्र देश है और लोकतंत्र सरकार में निर्णय लेने की शक्ति तीन अलग-अलग अंगों कहते हैं, जिसे थ्री टायर कहते हैं। और थ्री टायर्स में विधायक, कार्यपालिका और न्यायपालिका सम्मिलित होती है। तो इसका मतलब देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन ए बी सी सभी सही हैं। विधायक, कार्यकारी, न्यायपालिका सभी को जो है शक्ति के विभाजन की जाती है। तो इसका मतलब है ऑप्शन डी आपका सही है और आप डी ऑप्शन के साथ जा सकते हो। देखा जाए दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन हमने किया है काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और ये एग्जाम में आने के चांसेस हमेशा रहेंगे। तो इसको अच्छे से कीजिए, समझिए, विचार कीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। जब तक शेयर नहीं कीजिएगा तब तक दूसरे बच्चों तक पहुँचेगा नहीं, और नहीं पहुँचेगा तो ना तो हमारा भारत देश जो है आगे बढ़ पाएगा, ना हमें सच, सच्चाई से हमें दीदार हो पाएगा।
क्योंकि बच्चा पढ़ेगा तभी आगे बढ़ेगा और सच्चा ज्ञान ही उसको वास्तविकता से जो है अवगत करा पाएगा। और इसमें और देश के भविष्य में जो है अच्छे लाने के लिए आप एक कदम उठा सकती हो, क्योंकि कहते हैं ना बच्चे ही कल के भविष्य हैं और भविष्य अच्छा ज्ञान प्राप्त करेगा, सही ज्ञान प्राप्त करेगा तो ज़रूर हमारा जो है देश की तरक्की होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं मैंने जितने भी किताब पढ़े हैं, जितने भी देखे हैं, सब में शिक्षा को ही महत्ता दी गई है। लेकिन भारत सरकार शिक्षा को महत्ता दे के नहीं दे के जो है गलत चीज़ों का अनुसरण कर रही है, जो गलत है। और इसमें आप शेयर करके ही इन सभी बातों का जो है अनुसरण कर सकते हो, ठीक है। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर दूसरे बच्चों का केयर है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, चाहते हो कि और वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जनरल से बात दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्योंकि चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको पता है कि Tripan study centre six class से लेके एमए तक के बच्चों के लिए अग्रसर है और सारे वीडियो जो बहुत ही आसानी से यहाँ प्राप्त हो जाता है, ठीक है। तो सिक्स से एमए तक कोई आम बात नहीं है, ठीक है। तो ये सारे आपको प्लेलिस्ट पे मिल जाते हैं, तो वहाँ पर आप देख सकते हो, सोच सकते हो, विचार कर सकते हो। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके मोबाइल में सेव कीजिए।